हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे CrpC की धारा 311 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड पिछली धारा का अध्ययन करना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको CrpC का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं CrpC की धारा 311 के बारे में। ये कहती है कि आवश्यक साक्षी का आवश्यक साक्षी को समन करने या उपस्थित साक्षी की परीक्षा करने की शक्ति, यानी कि न्यायालय यदि चाहे तो किसी आवश्यक साक्षी को समन कर सकता है। यदि न्यायालय में कोई व्यक्ति उपस्थित है, चाहे उसे समन नहीं किया गया हो, उस व्यक्ति की परीक्षा कर सकता है। समन करना तो आप समझ रहे होंगे ना, समन करना यानी कि किसी व्यक्ति को आमंत्रित करना। अब आमंत्रित करने का मतलब यह है कि न्यायालय में उसको बुलाना और उसकी गवाही लेना। अब न्यायालय में ऐसा तो है नहीं, यदि कोई व्यक्ति न्यायालय में उपस्थित है तो उसको बुला करके उसकी साक्ष्य तुरंत ले लो, लेकिन यदि कोई व्यक्ति उपस्थित नहीं है तो अब ऐसे समय में उसको उपस्थिति के लिए उसको आमंत्रण पत्र भेजना पड़ेगा ना, तो उस आमंत्रण पत्र को अपन बोलेंगे समन। तो किसी आवश्यक साक्षी को समन करने की या उपस्थित साक्षी की परीक्षा करने की शक्ति, यानी कि उसकी गवाही लेने की शक्ति जो है वो न्यायालय के पास होती है। क्या लिखा हुआ है इसके संबंध में हम पूर्णतः अध्ययन करते हैं, किताबी लैंग्वेज में उसको पढ़ते हैं कि किताब में उसको क्या लिखा हुआ है और उसको हम समझते हैं कि उसकी वास्तविक पोजीशन क्या है। तो इसमें लिखा हुआ है कि कोई न्यायालय इस संहिता के अधीन किसी जांच, विचारण या अन्य कार्रवाई के किसी प्रक्रम में किसी व्यक्ति को साक्षी के तौर पर समन कर सकता है, यानी कि साक्षी के तौर पर किसी व्यक्ति को बुला सकता है, या किसी ऐसे व्यक्ति की जो हाजिर है यद्यपि वह साक्षी के रूप में समन न किया गया है, यानी कि उसको साक्षी के रूप में नहीं बुलाया गया है, लेकिन यदि फिर भी वो हाजिर है तो उसकी परीक्षा कर सकता है, यानी कि उसकी साक्ष्य ले सकता है, या ये कहें कि गवाही ले सकता है। किसी ऐसे व्यक्ति को जिसको जिसकी पहले परीक्षा की जा चुकी है पुनः बुला सकता है, यानी कि जिसकी परीक्षा पहले हो गई है, पहले जिसकी गवाही हो गई है उसको दोबारा बुला सकते हैं। उसकी दोबारा परीक्षा कर सकता है, यानी कि उसकी पुनः परीक्षा कर सकता है। और यदि न्यायालय मामले में न्याय संगत विनिश्चय के लिए किसी ऐसे व्यक्ति का साक्ष्य आवश्यक प्रतीत होता है तो वह ऐसे व्यक्ति को समन करेगा और उसकी परीक्षा करेगा या उसे पुनः बुलाएगा और पुनः परीक्षा करेगा। समन करेगा यानी कि उसको आमंत्रण पत्र भेजेगा, लेटर भेजेगा कि भैया आप न्यायालय में आओ। आमंत्रण पत्र का मतलब सिर्फ यही नहीं है कि सबको खाने के लिए बुलाया उन्होंने, ब्याह शादी में जो आमंत्रण पत्र भेजते हैं वही नहीं है। न्यायालय में यदि बुलाया गया है तो उसकी गवाही के लिए बुलाया गया है, साक्षी के लिए बुलाया गया है, भोजन के लिए नहीं बुलाया गया है। आमंत्रण का मतलब मतलब सिर्फ भोजन नहीं है। आमंत्रण यानी कि किसी व्यक्ति को समन जारी करके न्यायालय में उपस्थित करवाना उसकी गवाही लेना, पुनः से दोबारा से बुलवाना, दोबारा से उसकी गवाही लेना, यानी कि न्यायालय यदि ये चाहे कि भैया मामले के विचारण में, जांच में या किसी अन्य कार्रवाई में किसी व्यक्ति को की साक्ष्य के लिए आवश्यकता है तो उस व्यक्ति को बुलाएंगे, उसकी साक्ष्य लेंगे। यदि उसकी दोबारा से साक्ष्य की ज़रूरत पड़ रही है तो दोबारा बुलाएंगे और दोबारा से साक्ष्य लेंगे। इस प्रकार की बात यहाँ पर CrpC की धारा 311 में बताई गई। तो आज हमने अध्ययन किया CrpC की धारा 311 के बारे में। यदि आप CrpC से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको CrpC का अगला वीडियो भी मिलेगा। CrpC, आईपीसी और भारतीय संविधान से रिलेटेड संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।